दोस्तों, सर्दियों में ताज़ा ताज़ा हरी मटर से बनाते हैं तरह तरह की स्वादिष्ट सब्जियाँ, पराठे, पूरी, कचौरी। दोस्तों, मटर के फ़ायदे तो आप जानते ही होंगे। इसमें बहुत सारा carbohydrate, iron, folic acid, vitamin A, B one, B six, C का एक अच्छा सोर्स है। कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करता है, वेट लॉस के लिए अच्छा है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है। दोस्तों, ऐसे ही एक सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, पीस Makhani Curry Recipe, जिसे हम बिना प्याज लहसुन के बनाएंगे। नमस्कार दोस्तों, tanu veg kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, matar makhani curry बनाने के लिए कढ़ाई गरम करके उसमें एक चम्मच घी डाल दिया है। घी की जगह आप बटर डाल सकते हैं। जब गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। जीरा जब अच्छे से चटकने लगेगा, अच्छी खुशबू आने लगेगी, तब इसमें दो कटी हुई हरी मिर्ची डाल देना है। मिर्ची को अच्छे से सौटे करेंगे। एक मिनट चम्मच से चलाते हुए मिर्ची को फ्राई कर लेना है। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ लाल टमाटर डाल देना है। टमाटर को भी धीमी आंच पर चम्मच से चलाते हुए मिक्स करके भूनना है। अब इसमें ताज़ा हरा मटर डाल देना है। ये करीब 100 ग्राम छिला हुआ मटर है। धीमी आंच पर चम्मच से चलाते हुए टमाटर और मटर को अच्छे से सौटे कर लेंगे। अब कुछ मसाले मिलाएंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। एक मिनट धीमी आंच पर मसालों को भी अच्छे से मिक्स करके फ्राई कर लेना है। अब एक ढक्कन लगाकर इसको ढककर पकने रखेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तीन से चार मिनट बाद ढक्कन उठाकर चेक करेंगे। मटर का कलर चेंज हो गया है, सॉफ्ट हो गया है, टमाटर भी पक गया है। अब इसमें एक कप टोमेटो प्यूरी मिक्स कर देना है। टमाटो प्यूरी को भी अच्छे से मिक्स करके फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट धीमी आंच पर इस तरह से चम्मच से लगातार चलाते हुए टोमेटो प्यूरी को भी पका लेना है। दो मिनट पकाने के बाद मिक्सचर कुछ ड्राई हो जाएगा, मॉइस्चर भी कम हो जाएगा। तब इसमें एक चम्मच भुना हुआ बेसन जो पहले से भून कर रखा हुआ है मिक्स कर देना है। ये करीब एक बड़ा चम्मच है या दो छोटे चम्मच। दोस्तों, अगर रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। रेसिपी को पूरा देखिएगा। धीमी आंच पर दो से तीन मिनट बेसन को भी अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेना है। क्योंकि हम मटर मखनी बना रहे हैं इसलिए इसमें दो चम्मच फ्रेश क्रीम डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। धीमी आंच पर इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, अगर ड्राई सब्जी इस्तेमाल करनी है तो इस सब्जी को फ्लेम ऑफ करके उपयोग में ला सकते हैं। अब इसमें कुछ कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालकर भी अच्छे से मिक्स करेंगे।
अभी मटर मखनी काफ़ी थिक है, ये ड्राई सब्जी है। अब इसे ग्रेवी बनाने के लिए आधा कप पानी डाल देना है और एक चम्मच से चलाकर अच्छे से मिक्स करना है और उबाल आने पर इसको फ्लेम ऑफ करके सर्विंग बोल्स में निकालना है। ये तैयार हो गई matar makhani curry. है ना कितनी स्वादिष्ट सब्जी। अब इसे लंच बॉक्स में ले जाइए, लंच में खाइए, डिनर में खाइए। पूरी पराठे या रोटी से या फिर चावल के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है ये सब्जी। सर्व करते समय गार्निश करेंगे हरे धनिए से और फ्रेश क्रीम से। तो आप भी बना लीजिए सब्जी को और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, कमेंट्स करना ना भूलिए। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। एक और नई रेसिपी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए tanu veg kitchen. Thanks for watching.